Hi guys, welcome back to Mood and Food. और आज हम आपके लिए लेके आए हैं बिहार की एक स्पेशल डिश जिसका नाम है bati Chokha. इसे litti chokha भी बोला जाता है। वैसे तो ये आग में डाल के बनाई जाती है या तंदूर में बनाई जाती है, पर सबके घर में तंदूर नहीं होता। तो आज आपको हम ये दो तरीके से बनाना बताएंगे, एक Appe pan में और दूसरा Cooker में। दोनों चीज़ें घर में बहुत आसानी से अवेलेबल होती हैं और यकीन मानिए इसका टेस्ट काफ़ी हद तक वैसा ही आएगा जैसा आग में सेक के बनता है या फिर तंदूर में बनता है। ये बाहर से थोड़ी सी हार्ड और अंदर से सॉफ्ट होगी और इसमें जो क्रैक्स दिख रहे हैं आपको, इससे पता चलता है कि ये बिल्कुल परफेक्टली सेक के बनी हुई है। तो आइए बनाते हैं बिहार की ये स्पेशलिटी bati Chokha. और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसमें पड़े सारे इंग्रेडिएंट्स की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सबसे पहले हम बना लेंगे Chokha. Chokha मतलब Bharta. Bharta बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है एक baingan, जो भरते वाला baingan आता है वो, और हमने यहाँ पे तीन से चार कलियाँ लहसुन की ले ली है और एक मिर्च ले लिया है। और हम baingan को स्लिट लगाएंगे, मतलब चाकू की मदद से उसे बीच से थोड़ा सा फाड़ देंगे और उसमें हम चार लहसुन इंसर्ट कर देंगे और एक से दो मिर्च इंसर्ट कर देंगे। इससे क्या होगा, अगर baingan में कीड़ा लगा होगा तो वो भी हमें दिख जाएगा और कि जो लहसुन और मिर्च का फ्लेवर है वो baingan में उतर जाएगा। जब हम baingan को भुनेंगे तो लहसुन का फ्लेवर उसमें आ जाएगा। आप अगर चाहें तो ऐसे भी नॉर्मली इसे चाकू से स्लिट लगा के इसे सेक सकते हैं, पर यहाँ पे हम इसे फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें लहसुन और मिर्च इंसर्ट कर रहे हैं। ये करने के बाद हम baingan पे हल्का सा तेल लगा देंगे और इसे फिर हम जाली पे रख के मीडियम आंच पे सेक लेंगे अलट पलट के, जब तक baingan अच्छे से पक ना जाए। baingan के साथ साथ हम दो टमाटर लेंगे और उसे भी तेल से ग्रीस कर देंगे और उसे भी baingan के साथ जाली पे रख के सेक लेंगे, बिल्कुल वैसा ही जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा है। दस से बारह मिनट बाद हमारा baingan भी अब अच्छे से सिक चुका है और टमाटर भी अच्छे से सिक चुका है। हम दोनों चीज़ को गैस से हटा के एक प्लेट में रख लेंगे और थोड़ी देर बाद जब ये नॉर्मल हो जाएगा थोड़ा सा तो हम इसे छील लेंगे। अब हम baingan का Bharta तैयार करेंगे। हमने यहाँ पे baingan को छील लिया है, baingan के साथ साथ हमने टमाटर को भी छील लिया है और हमने यहाँ पे एक boiled aalu लिया है। आप चाहें तो इसे बिना आलू का भी बना सकते हैं, पर मुझे आलू का टेस्ट baingan के भरते में अच्छा लगता है, इसलिए हमने यहाँ पे आलू डाला है। ये सारी चीज़ें बर्तन में डाल के हम इसे किसी फोक की मदद से या फिर अपने हाथों से इसे मैश कर लेंगे। भरते को अच्छे से मैश करने के बाद हमने यहाँ पे इसमें एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाला है। आप भरते में कच्चा सरसों का तेल डाल के देखिए, उसका टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। यहाँ पे हम कच्चा Bharta बना रहे हैं, इसलिए इसमें सारी चीज़ें कच्ची जाएंगी। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा भी Bharta आपके घर में सर्व किया जाता है, आप वैसा Bharta तैयार कर सकते हैं। और फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक और साथ में हम इसके डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज और साथ में हम डाल देंगे एक से दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और इसके साथ हम इसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया और फिर हम इसमें आधा छोटा चम्मच या फिर अपने स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। ये सारी चीज़ें डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हो गया हमारा baingan का bharta तैयार। अब हम अपनी बाटी तैयार कर लेंगे। हम litti के लिए मतलब बाटी के लिए आटा लगा लेंगे। यहाँ पे हमने दो कप गेहूं का आटा लिया है और साथ में हमने डाला है दो चम्मच घी। घी डालने से बाटी में एक खस्तापन आ जाएगा। आप चाहें तो इसकी जगह तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी से खस्तापन के साथ साथ इसमें अच्छा टेस्ट भी आ जाएगा। और फिर हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच या फिर अपने स्वाद अनुसार नमक। ये सारी चीज़ें डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसका आटा लगा लेंगे। आटा यहाँ पे हमें थोड़ा सख्त ही लगाना है, नरम आटा नहीं लगाना है। अगर हम नरम आटा लगाएंगे तो जब हम इसका बाटी बनाएंगे और उसे Cooker में रखेंगे तो वो अपना शेप थोड़ा चिपका देगा, मतलब वो पिचका हुआ होगा। तो इसे गोल बनाने के लिए और इसे इसके शेप में रखने के लिए हम आटा को थोड़ा सा कड़क ही लगाएंगे। अब हम बाटी की स्टफिंग तैयार कर लेंगे। स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने यहाँ पे एक बोल में दो कप sattu लिया है। sattu भुने हुए चने का आटा होता है, ये आपको आसानी से किसी भी शॉप में मिल जाएगा। और फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और साथ में हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। और फिर हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप या फिर एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। और फिर हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ धनिया। और धनिए के साथ साथ हम इसमें एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ बड़ा चम्मच नींबू का रस। और फिर हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच कलौंजी, वही कलौंजी है जो हम अचार बनाने में इस्तेमाल करते हैं। और फिर हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच अजवाइन। और हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच या फिर अपने स्वाद अनुसार नमक। नमक के बाद हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। आप सरसों तेल डालना इसमें अवॉइड नहीं करिए, इसे ज़रूर डालिए। सरसों तेल से इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। ये सारी चीज़ें डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी स्टफिंग तैयार हो गई। इसे हम बाद में भरने में इस्तेमाल करेंगे। अब हम बाटी बनाना शुरू करेंगे। बाटी बनाने के लिए जो हमने आटा लगा के रखा था उसकी हम लोइयाँ काट लेंगे। लोइयाँ हम बड़े से नींबू के आकार की रखेंगे। सारी लोइयाँ काटने के बाद उसे हम गोलाकार दे देंगे, मतलब उसे हम थोड़ा सा चिकना कर देंगे सारी लोइयों को अपने हथेली से। इसे स्टफ़ करने के लिए हम एक लोई लेंगे और उसको हम दोनों हाथों के अंगूठे से बीच में प्रेस करते हुए एक होल बनाएंगे, मतलब बीच में प्रेस करते हुए हम थोड़ा सा इसे गड्ढा करेंगे, जैसे कटोरी बना रहे हो हम। आप वीडियो में देख सकते हैं, बिल्कुल हमें ऐसा ही करना है। इसे प्रेस करते हुए हम इसमें गड्ढा बना लेंगे। ऐसा करने से हमें स्टफ़ करने में बहुत आसानी होगी। अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे तो आप जैसे नॉर्मली कचौड़ियाँ भरते हैं, आप वैसे इसे भर सकते हैं। फिर हमने जो इसमें जगह बनाई है उसमें हम अपना स्टफिंग डाल देंगे। स्टफिंग कम से कम हम दो चम्मच डालेंगे, या फिर आपका जो लोई है वो कितना बड़ा है, उसमें कितना स्पेस है, उतनी ही हम स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग डाल के हम इसे थोड़ा सा प्रेस करते हुए ऊपर की तरफ खींचेंगे और फिर इसका मुंह बंद कर देंगे, मतलब इसे हम सील कर देंगे। इसे हल्का सा रोटेट करके इसे बंद कर देंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसा वीडियो में देख रहे हैं। और इसे हम बिल्कुल गोल शेप दे देंगे क्योंकि litti का शेप एकदम गोल होता है। बाटी को कुकर में बनाने के लिए हम सबसे पहले एक कुकर लेंगे और उसके ढक्कन में से सीटी और रबड़ दोनों को निकाल देंगे। फिर हम गैस ऑन करेंगे और कुकर को थोड़ा सा गर्म हो जाने देंगे। कुकर जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम उसमें तेल डाल देंगे। तेल हम मुश्किल से दो से तीन चम्मच ही डालेंगे। तेल के थोड़े से गर्म हो जाने के बाद हम उसमें अपना बाटी डाल देंगे। जितनी कुकर में जगह होगी उतना ही हम उसमें बाटी डालेंगे। बाटी को डाल देने के बाद हम इसमें लिड लगा देंगे, मतलब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। इससे बाटी का मॉइस्चर बना रहेगा, मतलब मॉइस्चर उड़ेगा नहीं और बाटी बहुत सॉफ्ट बन के तैयार होगी। और अप्पे पैन में बाटी बनाने के लिए हम एक अप्पे पैन लेंगे और उसे ऑयल से ग्रीस कर देंगे। फिर हम अपनी बाटी उसमें प्लेस करेंगे और इसमें भी हम ढक्कन लगा के रख देंगे और गैस का फ्लेम हम एकदम लो कर देंगे और इसे भी दो से तीन मिनट एक तरफ सेकने के बाद हम दूसरी तरफ रोटेट कर कर के इसे पका लेंगे, जब तक ये सारी तरफ से पक ना जाए और थोड़ी सी ब्राउन ना हो जाए। जो कुकर में हमने बाटी रखा है उसे भी हम कम से कम चार मिनट एक तरफ पकाने के बाद उसे हम अलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। कम से कम एक साइड पकने में तीन से चार मिनट लगेगा। फिर हम इसे पलट के तीन से चार मिनट दूसरे साइड पका लेंगे और जितने साइड है उसको रोटेट कर करके हम बाटी को इसमें अच्छे से पका लेंगे। आपको कुकर में आंच को धीमे से मीडियम ही रखना है। अगर आप फ्लेम तेज रखेंगे तो ये बाहर से पक जाएगा पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। और अप्पे पैन में रखी हुई बाटी को भी हम ऐसे ही ढक के पकाएंगे और बीच-बीच में खोल के उसे पलट पलट के रोटेट कर कर के उसे पका लेंगे। आप वीडियो में देख सकते हो अप्पे पैन में सारी बाटी अब पक चुकी है। हमने इसे रोटेट कर करके इसे अच्छे से पका लिया है। अब हम इसे फ्लेम से हटा देंगे। अब हम कुकर की भी बाटी को भी चेक कर लेते हैं और ये देखिए हमारी सारी बाटी अच्छे से अब ब्राउन हो चुकी है। इसमें हल्के हल्के क्रैक्स आ चुके हैं, इसका मतलब ये परफेक्टली पक चुकी है। इसे भी हम फ्लेम से हटा लेंगे। बाटी को गर्मा गर्म घी में डिप करके सर्व किया जाता है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, पर घी में डिप करने के बाद इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो एक बार इसे घी में डिप करके ट्राई करें, ये बहुत अच्छा लगेगा।
आप चाहें तो इसे बिना घी का भी सर्व कर सकते हैं। तो इस तरीके से बाटी बनाना है ना बहुत आसान। इस नई तरीके से Cooker और Appe Pan में आप एक बार बाटी बना के देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। और आपको मेरी ये बिहार की फेमस रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.